हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC और आरबीएनएल के बारे में। यहाँ पर आरबीएनएल के बारे में मैं आपको आज की तेज़ी का रीज़न तो बताऊंगा ही, लेकिन IRFC के लिए बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एम्फी की तरफ से एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है, जिसमें अगर आप देखोगे तो IRFC की धमाकेदार एंट्री हो सकती है। और भी बहुत सारे stocks हैं, उनकी कहां पर एंट्री और एग्जिट होगा वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ के साथ आरबीएनएल के बारे में भी बात करेंगे कि आखिर यहां से जो तेज़ी बनी वो आगे कैसी और रह सकती है। सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिएगा, आपको सारी चीज़ अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब जैसे कि आज के दिन का जो ओवरऑल मार्केट रहा वो आपको थोड़ा सा नेगेटिव जरूर देखने को मिला। सेंसेक्स में करीबन 300 पॉइंट की गिरावट, निफ्टी 50 में करीबन 100 पॉइंट की गिरावट, निफ्टी बैंक में करीबन एक पॉइंट और मिड कैप आपको कॉन्ट्रा मूवमेंट दिखाते हुए नजर आया है। और इसी बीच अगर हम यहाँ पे IRFC के बारे में बात करें तो IRFC में आज नेगेटिव मूवमेंट देखने को मिला लगभग 0.20% का। 76.40 पर शेयर की क्लोजिंग देखने को मिली। सतहत्तर रुपये अस्सी पैसे यानी कि 77.80 का हाई आपको देखने को मिला, यानी कि एक अच्छे खासे लेवल के बाद करेक्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल गया। जो डेटा हमेशा मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, आज फिर से आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे जो डेटा है वो है डिलीवरी और वॉल्यूम का डेटा, जिसमें 25 सितंबर से लेके 29 सितंबर 29 सितंबर तक का डेटा है, जिसमें अगर आप देखते हो तो 22.9, 32.8, 30.6, 35.1, 28.8 ये है डिलीवरी की परसेंटेज। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जिस अकॉर्डिंग ये जो परसेंटेज आई है वो कोई बहुत बड़ी मजबूती तो नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन कोई बहुत बड़ी दिक्कत भी नज़र नहीं आती है। इसी बीच एक बारी जल्दी से रिटर्न प्रोफाइल भी देख लेते हैं, फिर डायरेक्टली न्यूज़ देखेंगे। एक महीने में 55% के रिटर्न्स, तीन महीने में 135 के लगभग, छः महीने में 190, एक साल में कम से कम 250% से ज़्यादा के रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। यानी कि अगर आप देखते हो तो बेहतरीन रिटर्न प्रोफाइल हो चुकी है IRFC की। अब यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली न्यूज़ पर लेकर चलता हूँ। आपको ये हर एक पर्टिकुलर आर्टिकल्स पे देखने को मिल जाएगी, मतलब डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज के थ्रू देखने को मिल जाएगी। मैं ये जो न्यूज़ दिखा रहा हूँ वो जी बिजनेस की न्यूज़ है।
आप यहाँ पे देख पा रहे होगे एमफी की तरफ से ये जो न्यूज़ है वो निकल के आई है। IRFC, Polycab, Jio Financials among the others may enter large cap categories, यानी कि नुवामा ने बोला है IRFC, Polycab, Jio financial services और भी कुछ कंपनीज आपको बहुत जल्दी लार्ज कैप कैटेगरी में नज़र आने वाली हैं। और इसमें और कौन-कौन से नाम हैं वो तो मैं आपको बता ही रहा हूँ। आप यहाँ पर देखो Mazagon Dock, Suzlon Energy, Lloyd Metal, SJVN, KEI Industries, Exide Industries, Credit Access, Grameen, Glenmark Pharma, Emami, Narayan Hrudayalaya और यहाँ पे न्यूली लिस्टेड कंपनी जो है जेएसडब्ल्यू इंफ्रा, ये stocks आपको मिड कैप के कंटेंडर नज़र आ रहे हैं। यानी कि यहाँ पे IRFC, Polycab, Jio financial services जो कि डीलिस्टिंग के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिली थी, वो आपको लार्ज कैप में जाते हुए नज़र आ सकती हैं। सुजलॉन आपको मिड कैप में जाते हुए नज़र आ सकता है। बहुत बड़ी ये जो अचीवमेंट है वो देखने को मिल रही है। अब यहाँ से कुछ और भी stocks हैं जिनकी एंट्री आपको लार्ज कैप में देखने को मिल सकती है, वो है जैसे कि पॉलीकैब तो मैंने आपको बताया, Macrotech developer, Shriram finance, power finance corporation, CG power, union bank, Zydus life science, Jio financial services, ये आपको जो upcoming semi annual index category नज़र आएगी करंट ईयर 2024 की, उसमें अगर आप देखोगे तो ये एंट्री ले सकते हैं लार्ज कैप में। और ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट इन पर्टिकुलर stocks के लिए देखने को मिलने वाली है। मैंने अगर यहाँ पे आपको stocks के नाम तो बताए थे, साथ के साथ अगर हम यहाँ पे बात करें UPL, Adani Wilmar, IRCTC, PI Industries, Bosch, Tube Investment, Hero MotoCorp, Canara Bank, ये आपको लार्ज कैप कैटेगरी से स्लिप होके मिड कैप में आ सकते हैं। इसमें सबसे बड़ा जो झटका लग रहा है वो लग रहा है अदानी विलमार और IRCTC को, जहां तक मुझे लगता है इन दोनों कंपनी के लिए बहुत बड़ा झटका है कि ये लार्ज कैप कैटेगरी से स्लिप होके मिड कैप में आ जाएंगे, क्योंकि ये कंपनी बहुत बड़ी कंपनी मानी जाती है। आगे अगर आप यहाँ पे देखोगे Crompton Greaves consumer electricals, Whirlpool, Laurus lab और अतुल लिमिटेड, ये आपको मिड कैप से स्मॉल कैप में जाते हुए नज़र आ सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ हाईलाइटेड stocks थे जो कि मैंने आपको बताया। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक के लिए कि वो अपग्रेड हो रहा है। अपग्रेड होगा डेफिनेटली माहौल पॉजिटिव बनेगा, सेंटीमेंट पॉजिटिव बनेंगे, लेकिन जो डाउनग्रेड हो रहा है उनके लिए माहौल जो है वो आपको नेगेटिव देखने को मिलेगा।
अब बात करें यहाँ पे आरबीएनएल के बारे में, तो आरबीएनएल में आज एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिली, लगभग चार परसेंट तक की तेजी थी। क्लोजिंग जरूर डेढ़ परसेंट पे हुई है, लेकिन आज 176.90 यानी कि लगभग 177 पर शेयर जो है वो पहुंच गया था, लेकिन थोड़ा बहुत करेक्शन आपको जरूर देखने को मिल गया। इसके पीछे का जो रीज़न है ऑलरेडी मैं अपनी प्रीवियस वीडियोस में आपको बता ही चुका हूं। मैंने आपको बोला था मार्केट ओपन होगा, डेफिनेटली शेयर में तेजी बनेगी, चाहे मार्केट कैसा भी ओपन हो। आप मेरी प्रीवियस वीडियो जाके देख लेना, एग्जैक्ट वर्डिंग्स आपको सुनने को मिल जाएंगी, क्योंकि यहाँ पे इसको बहुत बड़ा ऑर्डर मिला था, करीबन एक हज़ार अट्ठानवे करोड़, वन थाउजेंड नाइन्टी एट करोड़ का जो ऑर्डर मिला था हिमाचल प्रदेश की तरफ से। ठीक है, तो ये जो न्यूज़ निकल के आई उसके बाद शेयर में आपको चार परसेंट तक की तेज़ी जो है वो देखने को मिल गई। और इसी बीच अगर हम जनरल न्यूज़ के बारे में बात करें तो आप यहाँ पर देख पाओगे कि PM Modi's major push to the infrastructure, multiple roads and railway project unveiled in the Rajasthan और मध्य प्रदेश। यानी कि जिस अकॉर्डिंग मोदी सरकार इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा जो है वो ओवरऑल फोर्स लगा रही है या फिर बहुत ज़्यादा सपोर्ट भी दिखा रही है इंफ्रास्ट्रक्चर को, तो वहाँ से आपको बहुत ही बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रेलवेज़ के लिए और आपको जो ओवरऑल रोड प्रोजेक्ट्स भी हैं वो भी देखने को मिल रहे हैं, स्पेसिफिकली अगर हम राजस्थान और मध्य प्रदेश की भी बात करें तो। ठीक है, तो ये कुछ अपडेट्स निकल के आ रही थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर करी। आ, मेरे ख्याल से आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो जाएंगी। एक ही वीडियो में आपको बहुत सारे स्टॉक के बारे में भी पता चल गया होगा, जैसे कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन हो गया, यूनियन बैंक जो कि अभी इतना ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है, फिर IRCTC। तो ये एक ही आपको वीडियो में बहुत सारे स्टॉक के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई। तो इस एफर्ट के लिए एक लाइक अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।